अगर आप Qatar से छुट्टी जा रहे हैं या तो कैंसिल जा रहे हैं, अगर आपके ऊपर में किसी भी तरह का बिल बाकी हो, वोडाफोन का बिल हो या तो Ooredoo का बिल हो या तो आपके ऊपर में किसी भी तरह का Fine हो, तो क्या आपको airport पे कोई problem होगा, आपको airport पे रोका जाएगा या नहीं रोका जाएगा? आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले आप लोगों छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
छोटी
अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आप लोगों के भी किसी भी तरह के सवाल हो तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, इंशाअल्लाह आने वाले वीडियो में आप लोगों के भी सवाल को शामिल करेंगे।
आज
आज का जो वीडियो है दो लोगों के तरफ से पूछे गए सवाल के ऊपर है, पर यह सवाल आप लोगों के भी मन में होगा जो भाई ने पूछा है। भाई ने पूछा है, अगर सिम का बिल पे नहीं करेंगे और Qatar से बाहर जाना चाहेंगे तो क्या छुट्टी में जा सकते हैं बिना बिल पे किए? airport पर कोई इशू हो सकता है, थोड़ा बताइए।
दूसरे
दूसरे सवाल की ओर बढ़े इससे पहले जो पहला सवाल है इसका आंसर कर देता हूं। अगर आप Qatar के अंदर में Ooredoo या तो वोडाफोन का सिम यूज कर रहे थे, घर जाने से पहले अगर आप चाहते हैं बिल पे नहीं करें, ऐसे ही आप घर जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आप कैंसिल जाना चाहते हैं तो भी जा सकते हैं। airport पे आपने बिल नहीं दिया इसके वजह से नहीं रोका जाएगा।
आप
अगर आपके ऊपर में गवर्नमेंट का किसी भी तरह का Fine होगा तो फिर आपको problem हो सकता है। अगर आपने Ooredoo या तो वोडाफोन का बिल नहीं पे किया, आप घर जाना चाहते हैं छुट्टी में, कैंसिल में, कोई दिक्कत नहीं, आप जा सकते हैं। ऐसे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जा चुके हैं Qatar से बाहर और दोबारा भी आ चुके हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगा। अगर आप बिल पे नहीं करके जाइएगा तो दूसरी वक्त अगर आप Qatar आइएगा उस वक्त आपको problem हो सकता है। जो आपका Qatar ID होता है, अगर आप 20 साल बाद भी Qatar आएंगे, जो Qatar ID है वही रहेगा आपका, Qatar ID number change नहीं होता है। तो जो आपका सिम होता है वो Qatar ID पे होता है, तो इसके वजह से आपको बाद में बिल देना पड़ सकता है जब आप दूसरी बार Qatar आएंगे तब। अगर आप कैंसिल जा रहे हैं तो कैंसिल जाने से पहले बिल दे के जाइएगा, यही बेहतर रहेगा आपके लिए। आपको बताते चले एक बार फिर से, Qatar से छुट्टी जाइए या तो कैंसिल जाइए, अगर आपके ऊपर में वोडाफोन या तो Ooredoo का बिल बाकी है उसको पे नहीं करके जाते हैं तो भी airport पे कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर आपके ऊपर में गवर्नमेंट का किसी भी तरह का Fine है, आपके आईडी के ऊपर में किसी भी तरह का Fine होगा तो फिर आपको airport से जाने में दिक्कत होगा। जो Fine है उसको पे करना होगा, उसके बाद ही आप Qatar से एग्जिट हो सकते हैं, तभी आप Qatar से बाहर जाएंगे।
Qatar
Qatar में कोरोना टाइम में सोशल डिस्टेंस मेंटेन नहीं करने की वजह से, मास्क नहीं लगाने की वजह से Fine दिया जा रहा था और बहुत सारे लोगों को Fine आया, बहुत सारे लोगों का Fine अभी बाकी है, उनके ऊपर अभी तक Fine नहीं आया है। उनका केस अगर आप आईडी नंबर से check करते हैं तो वह दिखाता है।
अगर आप लोगों के ऊपर Fine आ चुका है और आप छुट्टी जाना चाहते हैं तो जाने से पहले Fine पे करके जाना होगा। अगर आपके ऊपर में Fine नहीं आया है, केवल केस दिखा रहा है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं, आप छुट्टी जा सकते हैं। आप कैंसिल जाना चाहे तो आप कैंसिल जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर आपके ऊपर में Fine आ चुका है 500 रियाल या 2000 रियाल का, तो आपको जाने से पहले पे करना होगा। दोस्तों मैं उम्मीद कर सकता हूं इस वीडियो से आप लोगों को फ़ायदा होगा। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक फॉलो कीजिए। मिलते हैं हम किसी और वीडियो के साथ में। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का तहे दिल से शुक्रिया।